हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूँ आप सभी ठीक होंगे, अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुधीर। आज हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर 11 Life Skills के बारे में। तो देखिए यहाँ पे पहला क्वेश्चन क्या है, someone that you know very well tells you that you are short and also dark complexion, he teases you and you are unattractive, you will. देखिए कोई ऐसा व्यक्ति है जो आपको शॉर्ट छोटा बोलता है, साथ ही साथ आपका रंग काला है, तो आपको डार्क कॉम्प्लेक्शन के लिए आपको चिढ़ाता रहता है कि तुम बहुत ही, अ, अनअट्रैक्टिव हो, तो आपको क्या करना चाहिए? तो उसको बोलना चाहिए tell the person that the comment was rude. तो उस पर्सन को बोलना चाहिए कि जो तुम्हारे कमेंट है वो अच्छे नहीं हैं, और अगर तुम किसी को अप्रिसिएट नहीं कर सकते तो उसे हर्ट भी मत करो। फिर है question number 2, which of the following the not an example of verbal communication. Verbal communication इसमें से कौन सा नहीं है? वर्बल का मतलब होता है जब भी हम कोई चीज़ बोल के करते हैं, तो टेलीफोन पे भी आपको बोलना पड़ता है, मीटिंग में बोलना पड़ता है, इंटरव्यू में बोलना पड़ता है, लेकिन आप राइटिंग में बोलते नहीं हैं, राइटिंग में आप लिखते हैं, तो ये वर्बल कम्युनिकेशन नहीं हुआ। Third number, during examination if you see that one of your classmate is cheating then what should you do. अगर आपका दोस्त, अ, चीटिंग कर रहा है तो आप क्या करेंगे? <laughs> तो आप टीचर को इन्फॉर्म करेंगे। ऐसा तो कहा जाता है, लेकिन, अ, होता क्या है कि हम खुद उसमें शामिल होते हैं <laughs> और चीटिंग करते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number A, inform the teacher. वैसे यहाँ पे तो यही लिखना पड़ेगा, वरना पता है कि किसी दो, कोई दोस्त को फंसाता नहीं जल्दी। हाँ चलिए, phone number, your friend borrowed your expensive bicycle and accidentally damage it badly, you should. देखिए आपके दोस्त ने, ठीक है ना, आपसे साइकिल उधार ली जो आपकी महँगी साइकिल थी, और एक्सीडेंट से वो डैमेज हो जाती है बहुत ही बुरी तरीके से, तो आपको क्या करना चाहिए उस टाइम पे? तो उससे बोलना चाहिए से it is okay, ठीक है कोई बात नहीं, तुम चिंता मत करो, ठीक है ना, और ना ही इसके बारे में तुम बुरा फील करो, ठीक है, हो जाती हैं चीज़ें। तो ये Life Skills हमें क्यों पढ़ना है? क्योंकि ये चीज़ें ज़िंदगी में बहुत ज़रूरी हैं, ठीक है ना, बहुत ज़रूरी हैं। चलिए 5 number question, when your teacher is teaching in the class then you should. अगर आपके टीचर आपको क्लास में पढ़ा रहे हैं तो आपको क्या करना चाहिए? तो आपको वहाँ पे ध्यान से सुनना चाहिए, लिसन अटेंटिवली, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 6, यहाँ पे फिगर देख रही है, देख रहे हैं आप, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, ट्रैफिक साइन में आपको बताना है कि ये कौन सा आपका ट्रैफिक साइन है। तो ये है आपका पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंग, ठीक है, यानी कि पैदल पार करने की चीज़ें हैं। फिर है 7 number, if a stranger knocks at your door then you should. अगर कोई स्ट्रेंजर आपके डोर पे आता है तो आपको क्या करेंगे, आप सबसे पहले अपने पेरेंट्स को इन्फॉर्म करेंगे। 8 नंबर है, if you see that someone has met with an accident then what should you do. अगर आप देख रहे हैं किसी का एक्सीडेंट हो गया है तो आप क्या करेंगे, तो आप बुलाएँगे एंबुलेंस को, कॉल the ambulance.
नाइन नंबर है which of the following not the helpful in the improving vocabulary. तो आपकी वोकेबलरी में कौन सी चीज़ हेल्प नहीं करती है, तो ये है ड्राइंग। ठीक है, ड्राइंग से आपका कोई मतलब नहीं है। न्यूज़पेपर आप पढ़ेंगे तो आपकी वोकेबलरी स्ट्रांग होगी, साथ ही साथ आप मूवीज़ देखेंगे तब भी होगी। Ten number, if you are unhappy with someone behaviour then which of the following is the best option. अगर आप किसी के बिहेवियर से खुश नहीं हैं तो आप क्या करेंगे, ठीक है, आप यहाँ पे करेंगे stay calm and have words with him. Eleven number, what should we do protect and conserve the environment. Environment को प्रोटेक्ट और कंजर्व करने के लिए हमें क्या करना चाहिए, सिर्फ और सिर्फ प्लांट्स लगाने चाहिए। चलिए अब यहाँ पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका है twelve. Abhi was performing an experiment in the chemistry lab and he accidentally mix two chemicals. देखिए अभी एक बच्चा है जो एक्सपेरिमेंट करता है केमिस्ट्री लैब में और उन्हें दो, दो ऐसे कुछ केमिकल्स मिला दिए जिससे थोड़ी सी प्रॉब्लम ये हो गई है कि वहाँ पे आपका एक्सप्लोजन हो गया है। तो आप सबसे पहले क्या करेंगे, आप अपने टीचर को इन्फॉर्म करेंगे। फिर है thirty number, a monkey at the bottom of the wall well in which ten feet deep, ठीक है, climb out each hour it jumps to feel and slip back. देखिए क्या है कि एक वेल है, एक कुआँ है जो दस मीटर है गहरा है, तो इसमें एक मंकी है, वो क्या करता है, एक पोल है यहाँ पे, तो वो जब तीन एक छलांग लगाता है, ठीक है ना, तो एक तीन मीटर ऊपर जाता है, लेकिन तीन फीट ऊपर जाता है, लेकिन ये सरक जाता है और सरक के कहाँ पे आ जाता है, दो मीटर वापस आ जाता है, यानी कि एक छलांग में ये सिर्फ एक मीटर जाता है, ठीक है ना। तो देखिए सात छलांग में ये कितना जाएगा, सात छलांग में ये सात मीटर जाएगा, और जब ये सातवें पहुंच जाएगा, फिर जब ये पहला लेगा ना तो सेवन प्लस थ्री कितना होता है, टेन, तो जब ये अगली छलांग मारेगा तो ये टेन मीटर पे पहुंच जाएगा और ऊपर ये चला जाएगा। तो इसका आंसर बनेगा टेन, और एक ये हो गया तो कितने आवर हो गए, आठ घंटे में ये ऊपर आ जाएगा। Forty number, empathy is the ability to understand what another person is feeling, the benefits of empathy in education. देखिए एम्पैथी का एजुकेशन में क्या रोल है ये आपको बताना है। बिल्डिंग पॉजिटिव कल्चर क्लासरूम, बिल्कुल ठीक है। It help to deepen relationship with classmate, ये भी ठीक है। Strengthening community and building trust, बिल्कुल ठीक है। तो इसका आंसर बनेगा ऑल ऑफ these. Fifteen number आज का last question, student went to bed nine P M. देखिए नौ बजे कोई बच्चा सोने जाता है रात में और सुबह छः बजे जग जाता है, ठीक है ना, तो ये कितने घंटे सोता है, तो देखिए नाइन से लेके सिक्स तक आपके कितने हो जाएंगे, नाइन आवर। तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, nine hour. तो दोस्त यहाँ पे वीडियो ख़त्म होता है और ज़िंदगी में आप अच्छी चीज़ें सीखिए, अच्छी चीज़ें आपको बहुत ही वर्क करती हैं आगे चल के। आपको कुछ टाइम तो लगेगा कि लोग आपके साथ अच्छा नहीं कर रहे हैं, लेकिन आपका अच्छा बिहेवियर आपकी ज़िंदगी में बहुत मायने रखता है और वो आपको बाद में बहुत ही फ़ायदा करता है, ठीक है ना। तो आप अच्छी चीज़ें सीखिए और यही इस, ये जो चैप्टर था लाइफ स्किल, इसीलिए ये आपको पढ़ाया जाता है कि आप अच्छी चीज़ें सीखें, ठीक है ना, दूसरों की रिस्पेक्ट करिए। चलिए तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। वीडियो आपको कैसा लगा, ये मेरा गूगल पे नंबर, अगर आप कुछ पे करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में।